तो हाय एवरीवन, दो स्टेजेस class 10th के लिए आप सभी लोगों के पार हो चुके हैं और अब तीसरी बारी है class 10 science की, जो कि 10th of May को होने वाला है। तो लगभग 5 दिन का समय आप सभी लोगों को इस गैप में मिलने वाला है। तो इस बीच में हम ऐसी कैसी प्रिपरेशन करें, किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन करें कि साइंस में बहुत ही अच्छा स्कोर लेके आए। और हमारा यही सोच है यार, हमारी यही एक तरीके से जो हम मेहनत करते हैं इसीलिए करते हैं कि हमारे एग्जामिनेशन में मार्क्स काफी अच्छे आए, क्योंकि ओवरऑल सबको दिखता मार्क्स ही है। तो अभी ये जो 5 दिनों में हमें पढ़ाई करनी है वो टोटल मार्क्स को लेकर करनी है कि जो भी हमारी पढ़ाई होगी full to full marks oriented पढ़ाई होगी। तो सबसे पहले एक छोटी सी बात जरूर बताना मुझे कि पहले प्रीवियस पेपर्स आपके कैसे हुए, क्या वो अभी भी दिमाग में तुम्हारे चल रहे हैं कि भैया पेपर मेरा अच्छा नहीं हुआ, खराब हुआ, जो भी हुआ कमेंट करके बताओ। और वहीं पे जो भी रिलीज प्रेशर तुम्हारे माइंड में बैठा हुआ है कि हाँ भैया मेरा पेपर नहीं सही हुआ था, खराब हुआ, जो भी रीजन रहा हो उसको वहीं पे रिलीज करो और अपनी तैयारी अब अगले वाले के लिए शुरू कर दो। तो बेसिकली देखो 40 मार्क्स का पेपर आपका टर्म 1 में हो चुका था और 40 मार्क्स का पेपर आपका टर्म 2 में होने वाला है। तो उसी के बेसिस पे हमें जो भी लड़ाई लड़नी है 40 मार्क्स के ही बेसिस पे लड़नी है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा कि आपके सिलेबस में कौन कौन से ऐसे पॉइंट हैं जो आपको नहीं करने हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। बस स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ जरूर बोलूंगा कि प्लान में अगर तुम्हें थोड़ी सी भी लगे कि हाँ भैया जेन्युइन चीज़ है, सब कुछ सही है, तो लाइक जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आपकी तैयारी कैसी हुई है अब तक। और उससे पहले मैं 3 कैटेगराइजेशन में स्टूडेंट को डिवाइड कर रहा हूँ। सबसे पहला जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि सिलेबस के अकॉर्डिंग कि 0 से 10% हो सकता है आपने एकदम नहीं पढ़ी हो, है ना, हो सकता है कि माइंडसेट में रहा हो कि लास्ट में चल के मैराथन्स वगैरह देख लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, और वो अब यहाँ पे आप सभी लोगों के समय आ चुका है कि वो आपको करना है। और दूसरी जो सिचुएशन है कि 50 से 60% वाले बच्चे होंगे कि इस रेंज में लाई कर रहे होंगे, उनका सिलेबस 50 to 60% हो चुका है, बैकग्राउंड नॉइस पे मत जाना, ठीक है। बाकी जो तीसरे बच्चे हैं भैया कि आपकी 100% सिलेबस हो चुका होगा। तो एक एक करके मैं सारी चीजें यहाँ पर बताते चलूंगा कि आपको करना क्या है, कैसे करना है तीनों बच्चों के लिए। तो मैं बात करता हूँ सिलेबस की। तो टोटल आपको 7 चैप्टर्स पढ़ने हैं, ठीक है, साइंस के लिए 7 चैप्टर्स। भैया इतने ज़्यादा चैप्टर्स? हाँ भाई ध्यान से देखो, पहले सुन तो लो पूरी बात। सबसे पहला चैप्टर जो है इलेक्ट्रिसिटी, इसमें किसी भी तरीके का रिडक्शन नहीं हुआ था, तो इसमें कंप्लीट चैप्टर आपको पढ़ना है। एक बार पूरी के पूरे टॉपिक्स देख लो, सर्किट वगैरह है, करंट वगैरह है, नंबर ऑफ चार्जेस निकालना है, electric potential difference, circuit diagram वगैरह है, और जो आपके इंस्ट्रूमेंट है वो सारे देख लो एक बार अच्छे से, और ओम्स लॉ वगैरह है, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें, बाकी इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ये वन शॉट मैंने ऑलरेडी करा रखा है, तो एक बार वहां से भी तुम देख सकते हो। इसके बाद दूसरे चैप्टर की बात करूं तो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, इसमें कुछ पॉइंट्स आपके रिमूव हुए हैं, उनकी मैं बात करता हूं। कुछ रिड्यूस टॉपिक है जो आपको नहीं करने, उन बातों का ध्यान रखना, वो चीज़ें आप मत करना। यहाँ तक आपको मैग्नेटिक फील्ड वगैरह सब कुछ आपको देखनी है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स क्या होती है, ठीक है, वो सारी चीज़ें देखनी है। रिड्यूस्ड कहाँ से हुआ है वो मैं आपको यहाँ पर इंडिकेट कर दे रहा हूँ, ठीक है। चलो यहाँ तक हो गई चीज़ें। आपको जैसे आप इलेक्ट्रिक मोटर पे आते हैं, आप इलेक्ट्रिक मोटर पे आने के बाद आपको चीज़ें यहीं पर I think नहीं, इलेक्ट्रिक जनरेटर से स्टॉप कर देनी है। यहाँ तक आपने पढ़ा इलेक्ट्रिक जनरेटर जहाँ से आए, इसके नीचे की कहानी आपकी रिड्यूस्ड पार्ट है, आप इसके ऊपर की ही चीज़ें पढ़ने की कोशिश करिएगा। इसके नीचे जैसे ही आप जाएं वहीं पे स्टॉप कर दो, क्योंकि वो तुम्हारे लिए नॉन स्कोरेबल होगा, ठीक है, तो वो आपको नहीं पढ़ना।
अब कार्बन कंपाउंड की बात करूँ तो इसमें भी कुछ पॉइंट्स आपके रिमूव हुए हैं, वो देख लेंगे अपन। तो आप एकदम पढ़ते चले जाइए, पढ़ते चले जाइए, NCERT line by line पढ़ते चले जाइए, और जहाँ पर आपको नॉमेनक्लेचर दिख जाए, जहाँ पर भी नॉमेनक्लेचर दिख जाए, यहाँ वाला पार्ट, that is ये, just one second, versatile nature हो गया आपका, सैचुरेटेड, हाँ, ऑर्गेनिक कंपाउंड जहाँ पे भी आपको दिख जाए, chain branches ring, I think ये है, I think यहाँ तक इंक्लूडेड है आपका, हाँ, होमोलोगस सीरीज तक इंक्लूडेड है। नॉमेनक्लेचर वाला पार्ट जहाँ तक दिख जाए बस वहीं पे स्टॉप कर जाना, उसके नीचे का पार्ट पूरा का पूरा रिड्यूस्ड है, वो आपको नहीं पढ़ना। क्लियर। चलो आगे बात करते हैं पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का। कंप्लीट चैप्टर पढ़ना है, नो रिडक्शन, अच्छे से कंप्लीट पूरा पढ़ो। रिप्रोडक्शन की बात करूँ, कंप्लीट चैप्टर पढ़ना है, यहाँ पर भी रिडक्शन नहीं है। लाइन बाय लाइन अगर तुम पढ़ लेते हो सारी चीजें लाइन बाय लाइन और एक एक चीजों को मार्क कर लो, बस उससे ज्यादा कुछ भी नहीं तुम्हें करना है। हेरिडिटी की बात करूँ तो इसमें रिड्यूस पार्ट है। इवोल्यूशन आपको पूरा का पूरा कट कर लेना है, जहां पर भी इवोल्यूशन आए बस वहीं से रुक जाओ। उसके बाद लास्ट चैप्टर है और इन्वायरमेंट, इसमें भी कंप्लीट स्टडी करनी है। तो ये सिलेबस है, इसके अकॉर्डिंग अपना डे डिवाइड करो। और देखो अगर आप इस कैटेगरी के बच्चे हो तो क्या आपकी सिलेबस 0 से 10% तक ही हुआ है, तो आपको अभी जो आपके 5 डेज अलॉट हुए हैं, 5 डेज रिमेनिंग है आपके पास, उन 5 दिनों में किस तरीके से अपने आप का डिवीजन रखना है, किस तरीके से सिलेबस को कंप्लीट करना है, तो उस चीज को बड़ा ध्यान से देखना। मैं अभी जो 5 दिन है उसमें से आपको सिर्फ स्टार्टिंग के 2 दिन ही आपको मैं बोलूंगा कि मेरे भाई 2 दिन में क्या करो, तुम सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश करो। हो तो नहीं पाएगा, काफी लंबा सिलेबस है, लेकिन करना तो पड़ेगा, है ना, करना तो पड़ेगा भाई, वो तो तुम्हारे हाथ में है नहीं, क्योंकि समय ही उतना तुम्हें मिला है कि 2 दिन में पहले सिलेबस करो, फिर 2 दिन में उसकी प्रैक्टिस करो, क्योंकि practice makes a man perfect. आपने हर बार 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 यही चीज सुनी होगी कि पढ़ने से ज्यादा दिमाग अपनी प्रैक्टिस में लगाओगे, सैंपल पेपर लगाओगे, प्रेजेंटेशन में लगाओगे, जब वहां पर इतना चीजें करोगे तब जाके वहां स्कोर निकल के आएगा। हमें सिर्फ नहीं पढ़ना है कि पढ़ना ही नहीं है, मैंने बोला था कि मार्क्स ओरिएंटेड पढ़ाई करनी है कि कितने पढ़ाई करना है, किससे कितना मार्क्स निकल के आए, उस अकॉर्डिंग हमें इस लास्ट के 5 दिन में पढ़ाई करनी है। तो स्टार्टिंग के 2 डेज जो होंगे आपके, वो क्या होंगे, सिलेबस कंप्लीशन में होंगे। और सेम सेम प्रोसेस अगर आप इस वाली कैटेगरी के स्टूडेंट हो कि 50 to 60% आपका सिलेबस हुआ है, तो आपको भी स्टार्टिंग के 2 डेज जो that is कल का डे और परसों का डे जो आपके पास है, आज और कल, सॉरी क्योंकि वीडियो कल पब्लिश होगी, मैं आज ही बना रहा हूँ, तो 2 दिन आपके जो स्टार्टिंग के हैं वो आपको सिलेबस कंप्लीशन में ध्यान देना है, ठीक है। बाकी का जो टाइम होगा वो सेम एज सेम जो 100% वाले बच्चों के लिए मैं बात करूंगा वो करते हुए आपको चलते हुए चलना है। तो अब मैं बात करता हूं कि आपकी सिलेबस प्रोसीजर कैसे कंप्लीट करना है, क्या क्या चीजें आप करें कि आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए। तो कंप्लीट प्रोसीजर आपका इस तरीके से रहेगा यार कि स्टेप 1 that is आपको सबसे पहले तो वन शॉट वीडियोस ओपन कर रही है, या फिर आप कहीं से मैराथन अगर देख पाए तो आप मैराथन देख लें।
बट इसके लिए मैं एक चीज़ और पूछूंगा कि आपसे ही, अगर आपको ऐसा लगता है कि भैया मेरी प्रिपरेशन नहीं है उस लेवल की, तो कमेंट करके बताओगे तो I can arrange a class for you all guys, है ना। आप सभी लोगों के लिए मैं क्लास अरेंज कर सकता हूँ कि जिसमें मैं कंप्लीट चैप्टर एक एक वन शॉट वीडियोस टाइप में, लेकिन कंप्लीट नॉलेज के साथ आपको करा सकता हूँ। तो वो आपकी डिमांड पे बेस, अगर जैसी डिमांड होगी उस तरीके से सप्लाई होगी, ठीक है। डिमांड एंड सप्लाई आप लोगों ने पढ़ा होगा जरूर सोशल साइंस में। चलो इसके बाद स्टेप 1 में आपकी वन शॉट वीडियोस हो गई, मतलब एक बार पूरे के पूरे लेक्चर्स देखने हैं। जस्ट लेक्चर देखने के बाद स्टेप 2 पे आपको आ जाना है। स्टेप 2 में क्या करना है, एनसीईआरटी करनी या फिर आपके पास कोई साइड बुक हो, कोई हेल्प बुक हो, दोनों खुद से क्या करना है दोस्त, बहुत ही ध्यान से देखना, रीड करना है, वो भी लाइन बाय लाइन, क्योंकि आपके पास यहाँ सब्जेक्ट इस तरीके के हैं, केमिस्ट्री सब्जेक्ट है आपका, बायोलॉजी सब्जेक्ट है, पूरे साइंस में मैं दो सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, ऐसे दो सब्जेक्ट जो आपको रीड ही करने हैं लाइन बाय लाइन, जब तक रीड नहीं करोगे क्वेश्चंस नहीं बनेंगे। तो मेक श्योर ये काम जरूर करो। पहला काम वन शॉट वीडियोस, दूसरा काम आपका क्या है, that is NCERT पढ़नी है, और साथ ही साथ जो यहाँ से कुछ मेन पॉइंट्स निकल के आएंगे वो यहाँ पर तुरंत नोट करो, ताकि जब आप एग्जाम के दिन जा रहे हो तो एक बार जस्ट बुक में देखोगे तुम्हारा सब कुछ क्लियर हो जाएगा। हाँ ये मैंने पढ़ा था, ये वाली पॉइंट वन शॉट वीडियो से सर ने बताया था और ये मैंने एनसीईआरटी में नोट किया था। जब वो चीजें करोगे तो एग्जैक्ट जाके वही चीजें वहां पर छाप दोगे, ठीक है, लिख के चले आओगे। अब स्टेप 3 में भैया यहाँ हो गई थ्योरी की बात, यहाँ हो गई थ्योरी की बात, अब आते हैं प्रैक्टिस पे। तो प्रैक्टिस के लिए सबसे पहले एनसीईआरटी के क्वेश्चंस लगाओगे, जो एनसीईआरटी में एनसीईआरटी पढ़ना ही नहीं है लाइन बाय लाइन, उसके क्वेश्चंस भी लगाने हैं। इस बात को जरूर दिमाग में रखना कि ऐसा नहीं कि भैया ने बोला है पढ़ने के लिए, क्वेश्चंस नहीं लगाने के लिए बोला है, तो फिर तुम गधे हो, है ना, मतलब दिमाग नहीं तुम्हारे पास कि भाई ऐसा नहीं करते, ठीक है। तो ये वाला काम मत करना। पहले क्या करोगे, वन शॉट वीडियोस, फिर एनसीईआरटी। एनसीईआरटी में लाइन बाय लाइन आपको हर एक लाइन पढ़नी है, उसका मीन समझना है। जो ना समझ में आए तुम्हारे पास गूगल है, यूज गूगल, उसको ट्रांसलेट कर लो, समझ लो, लेकिन समझ लेना, क्योंकि जब समझे रहोगे तभी वहां लिख पाओगे। साइंस में एक यही बेनिफिशियल बात होती है यार कि तुम अगर एक बार चीजें पढ़ लिए हो, सब कुछ समझ में आ गया है, तो तुम्हें बुक की भाषा नहीं लिखनी या फिर किसी तरीके की बहुत ज्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी है। इस बार तो कैलकुलेटिव पार्ट है भी नहीं, छोटा सा कैलकुलेशन आएगा इलेक्ट्रिसिटी वाले पार्ट में, बाकी तो मैग्नेटिज्म में कैलकुलेशन भी नहीं मिलने वाला तुम्हें। तो पूरी की पूरी थ्योरी एक बार पढ़ लोगे तो लिखने के लायक हो जाओगे वहां पे एटलीस्ट, ठीक है। और तीसरा स्टेप जो होगा that is आपका PYQs का, कि उसके बाद क्या करना है, PYQs। और मैं एक वीडियो में ऑलरेडी आपको पूरे के पूरे PYQs के बारे में डेटा दे चुका हूं कि कैसे आपको PYQs मिलेगा, बट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप पूरा का पूरा PYQs उठा सकते हो एक बार में, एक ही जगह से, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। और अब अगली बात करते हैं एग्जाम्पलर की। भैया ये तो हो गई बात, अब फाइनलाइज प्रिपरेशन कैसे करें, तो बस उसके बाद एग्जाम्पलर लगाओ और ये ट्राई करना कि हर एक क्वेश्चन खुद से लगे आपसे, किसी दूसरे की मदद न लेनी पड़े।
और ओवरऑल लास्ट में क्या बोलूंगा मैं कि आप ओवरऑल लास्ट में क्या करेंगे, कुछ सैंपल पेपर्स लगाएंगे, उसकी बात मैं अभी आपसे आगे करने की कोशिश करूंगा। सैंपल पेपर लगाएंगे, लेकिन आपका स्टेप क्या होगा, step number 1, step number 2, step number 3 और स्टेप नंबर 4। 4 स्टेप में आपको पूरी की पूरी प्रिपरेशन करनी है। पहला वन शॉट वीडियोस देखो, एनसीईआरटी से कंप्लीट करो, PYQs लगाओ, एग्जाम्पलर लगाओ, या फिर अगर कोई साइड बुक है तुम्हारे पास तो साइड बुक भी एक बार जरूर पढ़ लेना। बस इससे ज्यादा मैं तुम्हें कुछ और नहीं बोलूंगा कि नहीं और कुछ कर लो, क्योंकि उतना पॉसिबल भी नहीं है इतने कम दिन में। बस इतना काम कर लो मेरे भाई, पक्का तुम, मैं बता रहा हूँ कि अप्रॉक्स तुम्हारा 40 के आसपास नंबर लाई करने लगेगा। It's my guarantee to all of you, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ स्टूडेंट्स जो हैं आपके, that is जो भी सिलेबस आपका मैंने बोला अभी तक की 2 डेज में क्या करना है आपके, 2 डेज में आपको अभी सिलेबस कंप्लीशन पे ध्यान देना है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई भैया सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा मेरा, चलो बहुत बढ़िया सिलेबस कंप्लीट। अब बाकी के जो 3 दिन बचे हैं या फिर बाकी के जो 2 दिन बचे हैं, 2 से 3 दिन, उसमें क्या करें, तो इसमें जस्ट सिंपल सा काम तुम्हें करना है, सैंपल पेपर लगाना है। और सैंपल पेपर लगाने का तरीका देख लो पहले, क्वेश्चंस खुद से बनने चाहिए, पहली चीज क्वेश्चन तुमसे बनने चाहिए, ना कि तुम्हारे भाई से, ना कि तुम्हारे पड़ोसी से। सेल्फ मेड क्वेश्चंस लाइक तुमसे सेल्फ सॉल्व होने चाहिए, ठीक है। सेल्फ सॉल्व होने के बाद तुम एक जरूर कॉपी ले लेना या फिर खूब अच्छे तरीके से, और माइंडसेट इस तरीके का रखना कि तुम एग्जाम में बैठे हुए, क्योंकि ये बहुत जरूरी पॉइंट है कि आपका माइंडसेट इस तरीके का होना चाहिए कि तुम एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के दे रहे हो, ना कि घर पे। जब ये चीज करोगे, बैठ के वहां दोगे, तो उसी तरीके की प्रेजेंटेशन रखोगे, ठीक है। और प्रेजेंटेशन के साथ साथ और भी चीजें आएंगी, फिर वो क्या आएगी भैया, देखो सॉल्व करोगे खुद तो कुछ चीजें ये आएंगी, तुम्हारी मिस्टेक्स आएंगी, ठीक है। कुछ तुम्हारी लिखने का तरीका समझ में आएगा कि अरे यार मैं यहाँ पे ग्रामेटिकली और थोड़ा स्ट्रॉन्ग पोर्शन डाल सकता था, थोड़ा और करेक्ट चीजों को कर सकता था। तो ये चीजें देखो, ओवरऑल कंक्लूजन यही रहेगा कि 2-3 तरीके के मैंने स्टूडेंट्स डिवाइड किए थे। पहला 0 से 10%, 50 to 60%, 100%। तो देखो पहले 2 दिन में क्या करना है, तुम लोगों को सिलेबस कंप्लीट करना है। ये कौन है, इस कैटेगरी के बच्चे और इस कैटेगरी के बच्चे। बाकी उसके बाद जो प्रोसेस होगा, ये करने के बाद दोनों स्टूडेंट्स को, तीनों स्टूडेंट्स को सेम प्रोसीजर ये वाला करना है। बाकी जो आप 100 वाले हैं उनको पांचों दिन यही करना है। बीच बीच में आपको रिवीजन करते रहना है, जैसे प्रैक्टिस सेट लगाओ फिर रिवाइज करो, फिर प्रैक्टिस सेट लगाओ रिवाइज करो, बस ये करते रहना है। लेकिन ओवरऑल आगे के क्या क्या चीजें आपको करनी है, तो आगे आपको ये करना है, प्रेजेंटेशन स्किल पे काम करना है, मिस्टेक्स पे काम करना है। प्रेजेंटेशन का मतलब कि कितना ज्यादा आप अट्रैक्टिव चीजों को लिख पाते हैं। डेफिनेशन हर एक बच्चा लिखेगा, डिफाइन करेंट तो आप लिखोगे charge, flow of charge per unit area, but कितना अच्छे से आप उसको डायग्राम बना के दिखाते हैं कि यहाँ पर आप एरिया बनाइए उसको, ठीक है, अच्छे से ये एरिया ए इंडिकेट करिए, number of Q charges indicate करिए, ठीक है, और टी टाइम में बता दीजिए यहाँ से चार्जेस फ्लो कर रही हैं, तो इससे जो करंट जा रहा होगा आई, वो क्या होगा, I equal to Q by T। जब आप इन चीजों को लिखते हैं थोड़ा सा, तो वहां पर इंप्रेशन अलग बनता है, इंपैक्ट अलग बनता है। तो बस ये चीजें आपको करते रहनी है।
ठीक है। और लास्ट 2 डेज में जो मैंने अभी सैंपल पेपर के बारे में बताया कि सैंपल पेपर लगाओ, ठीक है। और या तो आप दूसरा काम भी कर सकते हो कि अपने डे को डिवाइड कर लो, ठीक है, अपने डे को डिवाइड कर लो 2 पार्ट्स में, ठीक है। हो सकता है कि भाई कुछ चीजें हैं जो तुम्हारे दिमाग में ना बैठी हो, केमिस्ट्री वाली बात, बायोलॉजी वाली बात, तो उसके लिए क्या करो, 2 पार्ट्स में डे को डिवाइड कर लो, ठीक है, फर्स्ट हाफ और ये सेकेंड हाफ। इसमें सिंपल सा क्या करो, तुम अपनी that is revision करो अच्छे से। जब यहाँ रिवाइज कर लो, रिवीजन करने के बाद फिर सैंपल पेपर पे आओ, ठीक है। तो बस इससे ज़्यादा और कहीं भी तुम जाओगे, कुछ भी स्ट्रेटजीज देखोगे और कुछ भी तुम्हें रिकमेंडेड नहीं होगा, कोई कुछ भी इससे ज़्यादा नहीं बोलेगा। बस एक बात का ध्यान रखो कि मिस्टेक्स पे काम करना, कि मिस्टेक्स में कैलकुलेशन एक इलेक्ट्रिसिटी वाले में होगा, बाकी और कहीं नहीं। पूरा का पूरा काम आपको इन 3 दिनों में प्रेजेंटेशन के ऊपर करना है और कुछ भी नहीं। प्रेजेंटेशन जितनी धमाकेदार होगी, नंबर उतने ही धमाकेदार तुम्हें मिलने वाले हैं मेरे भाई, तो ये काम जरूर करना। तो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope सारी चीज़ें तुम्हें समझ में आ गई होंगी। और वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि मैराथन वगैरह चाहिए या फिर तुम ऑलरेडी कर चुके हो। और पेपर सॉल्यूशन के लिए हम जैसे ही पेपर होगा सब कुछ डिस्कस करेंगे, तो make sure Rankers NTSC Telegram group जरूर ज्वाइन कर लो, वहां पे हम लोग सारी चीजें डिस्कस करेंगे, आपकी पूरी की पूरी कहानी कैसी होने वाली है, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, bye, take care, keep learning.